और मैं पूनम मिनी मार्ट की ऑनर हूँ और मैं ये 28 अगस्त को ये मेरे मार्ट की ओपनिंग हुई है।
आपने 2 ही महीने हुआ है मार्ट को ओपन हुए, तो लगभग सेलिंग कितना हो जाता है? ठीक है, तो कितना खर्चा लगभग आया था?
अगर अप्रॉक्स देखा जाए।
नमस्कार दोस्तों, आज हम खड़े हैं पूनम मिनी मार्ट में और इस मार्ट को दिखाएंगे भाई कि एक छोटा सा मार्ट है, बहुत अच्छे तरीके से इन्होंने ओपन किया है। तो कितने इन्वेस्टमेंट लगी, कितना कॉस्ट लगा, कितने रुपए लगे और कैसा ये मार्ट अभी काम कर रहा है, आइए देखते हैं। और आ चुके हैं और हमारे भाई जिनित भाई जो कि हमारे कॉलेज फ्रेंड भी हैं, तो अब इनसे थोड़ा बात करेंगे भाई कैसे इन्होंने मार्ट ओपन करने की प्लानिंग की और सारी चीज़ें आपको समझाएंगे। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो जिनित भाई एक छोटा सा इंटरव्यू दीजिए।
जी, मैं जिनित पाल सिंह छाबड़ा हूँ। मैं श्री वेद प्रकाश जी का मैं कॉलेज फ्रेंड हूँ। हम दोनों JCCC में भी साथ में पढ़े हैं और दूसरे कॉलेज में भी साथ में पढ़े हैं। MCA में हमने साथ में किया है। जी वेद प्रकाश जी।
जी जी, तो कैसे ये मार्ट खोलने का प्लान कैसे हुआ?
जी, ऐसा हुआ कि पहले हम लोग किसी MNC में काम करते थे नोएडा में।
ओके ओके,
वहाँ पे सेकेंड वेव में हम सब पूरे परिवार को कोविड हुआ। आफ्टर the Covid हमारी जो जॉब है हमें मतलब छोड़नी पड़ी। तो उसके बाद हमारे पास यही था कि हम कुछ बिजनेस करें अपना खुद का। तो हमने डिसाइड किया कि सबसे अच्छा बिजनेस तो यही है ग्रॉसरी का, जो डेली नीड्स का, ये सब चीज़ सारे लोगों को इसकी ज़रूरत पड़ती ही है।
हाँ,
तो हमने फिर grocery store ओपन किया।
अच्छा, तो इसमें ओपन करते समय आपको क्या क्या परेशानियाँ आई थी, थोड़ा कुछ बताया जैसे?
जी, सबसे पहले की बात ये थी कि हाँ, ये बिज़नेस ही पूरे हमारे लिए नया था।
अच्छा,
हम लोग टेक्निकल बैकग्राउंड के लोग हैं और ये ग्रॉसरी बिल्कुल दूसरी चीज़, बिल्कुल डिफरेंट चीज़ थी हमारे लिए।
हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ
तो हमने फिर बहुत सारी परेशानियाँ आई, मतलब रैक्स कहाँ मिलते हैं, ठीक है, सामान कहाँ से लेना है, डिस्ट्रीब्यूटर कौन से हैं पता लगाना है, हमें बहुत दिक्कतें आई।
हाँ, हाँ।
पर आपका जो हमने वीडियोस देखे तो उससे हमें बहुत ही चीज़ें मतलब सीखने की प्रेरणा मिली।
चलिए, तो अभी जैसे ये बताएं, जैसे अपन स्टोर ओपन कर रहे थे तो कितना खर्चा लगा था?
जी जी,
अगर जैसे इस स्टोर का मैं साइज आपको बताता हूँ, 300 स्क्वायर फीट में जैसे स्क्वायर बना हुआ है, सामने भी काफ़ी जगह है, ठीक है, तो कितना खर्चा लगभग आया था?
अगर अप्रॉक्स देखा जाए तो 6 to 7 lakh लगा है अभी इसमें, क्योंकि उसमें रैक्स आए हैं और सामान है, थोड़ा इंटीरियर हुआ है, फ्रिज आया है, रेफ्रिजरेटर्स आए हैं ना, तो 6 to 7 lakh अभी लगा है।
हाँ हाँ, हाँ,
अभी बहुत कुछ इसमें आगे शुरू करना है अभी, तो उसी प्लानिंग चल रही है।
कितने दिन हो गए?
इसको 2 महीने हुए सर अभी। हाँ
2 महीने हुए हैं, तो अभी इन्होंने इतना कुछ जमा लिया है, धीरे धीरे करके इनकी अच्छी प्लानिंग है आगे, है ना?
जी जी जी,
तो अभी और आगे क्या क्या सोचा आपने?
अभी इसमें सेंट्रल रैक्स आएंगे बीच में, वो शुरुआत लगाने शुरुआत करनी है।
अच्छा अच्छा,
अभी हमें वेजिटेबल्स का काम शुरुआत करनी है, फ्रूट्स का काम शुरुआत करना है।
हाँ हाँ, ओके ओके,
अभी होम डिलीवरी स्टार्ट कर दी है, पर अभी पूरा प्रॉपर वे में स्टार्ट करना है हमें।
अच्छा अच्छा, तो और बिलिंग का क्या प्लान है?
बिलिंग के लिए अभी आगे अभी हमने बुक की हुई है मशीन, अभी 10 to 15 days में वो आ जाएगी, शुरू हो जाएगा जी।
अच्छा, ओके ओके। तो अभी तो हाथ से बिलिंग होती है ना तो?
अभी हाथ से ही बिलेंगे सर।
अच्छा, आपने 2 ही महीने हुआ है मार्ट को ओपन हुए, तो लगभग सेलिंग कितना हो जाती है?
अभी 2 महीने के हिसाब से अभी 10,000 पर डे तो हो रही है हमारी। हमको इसको और आगे ले जाना है क्योंकि स्टार्टिंग था, अभी हमको पता नहीं था, जब स्टार्ट किया तो बहुत कम होती थी, पर जैसे जैसे आगे बढ़े लोगों का रिस्पॉन्स आता गया, हमारी सेलिंग अभी पर डे 10,000 अप्रॉक्स हो रही है।
और कितना सामान वगैरह कहाँ से लाते हैं, जैसे प्रोडक्ट वगैरह ख़रीदना तो?
सामान वगैरह सर हम लोग कुछ डिस्ट्रीब्यूटर हमारे छोड़ के जाते हैं, सामान वहाँ से आते हैं, और कुछ होलसेलर है जो जबलपुर में होलसेलर है ना, वहाँ से हम खुद जाते हैं और बात करते हैं, क्योंकि ये बिल्कुल नया बिजनेस था, अभी स्टार्ट किया है। तो जैसे जैसे आपके वीडियोस देख रहे हैं कुछ रैक्स के लिए, बहुत सामान के लिए, तो वहाँ से हम कॉन्टेक्ट कर रहे हैं।
और इसके आगे आपका क्या प्लान है अभी इस मार्ट में और क्या क्या करने वाले हैं?
इसके आगे सर हमारा ये प्लान है कि अभी इसकी पूरी ब्रांडिंग होगी, बीच में सेंट्रल रैक आएगा और उसके बाद अच्छे से इसको पूरा इसकी एक एप्लीकेशन, वेब एप्लीकेशन बनाई जाएगी, एंड्रॉयड ऐप बनाया जाएगा इस नाम का, और घरों तक डिलीवरी पहुंचाई जाएगी कम समय पे, कम और डिस्काउंट्स, बहुत से ऑफर चलेंगे इस पर, कम रेट पे लोग हमारे कस्टमर्स को अच्छी सुविधा मिल पाए।
अच्छा, तो जियो मार्ट वाले जो भी आए थे आपके पास वो ऐड करने के लिए, तो उनका क्या हुआ?
जियो मार्ट वाले आए थे, अभी वो बोल के गए, प्रपोजल दे के गए, पर अभी हम इंटरेस्टेड नहीं, हम अपना खुद का करना चाहते हैं। पूनम मिनी मार्ट हमारा स्टोर का नाम है, पूनम मेरी मम्मी का नाम है, तो मैं अपने मम्मी का नाम को आगे बढ़ाना चाहता हूँ, यही मेरा वो है, हमारा खुद का रहे, हाँ खुद की आइडेंटिटी रहे, इसीलिए हमने स्टोर को ओपन किया है और अभी यही रहेगा जी।
अच्छा, फ्रेंचाइजी वगैरह वाला आपने
अभी जैसे कि हमने अभी स्टोर ओपन किया है, अभी अभी फ्रेंचाइजी भी अब आगे जाके हम करेंगे, डिलीवरी मतलब शुरुआत करेंगे। अभी पहले यहाँ से अच्छे रिस्पॉन्स देख लें, कुछ समय 3 to 4 months अभी रिस्पॉन्स देख लें, उसके जैसे ही कुछ अच्छा होगा हम आगे फ्रेंचाइजी डिस्ट्रीब्यूट करेंगे जी। जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये हमारे रैक्स में सारा सामान रखा हुआ है। अभी शुरुआत है तो अभी हम स्टार्ट किए हैं, अभी हम धीरे धीरे वीडियोस देख के हर चीज़ अपनी खुद की मेहनत से हम सीख रहे हैं कि कैसे प्रोडक्ट रखा जाता है, कैसे क्या किया जाता है। आप देखिए अभी स्टार्टिंग ये है हमारे, अभी बहुत सा सामान हमें और भी लाना है और भी है। ये देखिए, ये देखिए।
फ्रीजर के बारे में थोड़ा बताएं। ये जैसे ये फ्रिज है आपके पास, इसका कॉस्ट कितना है, कैसा है ये?
हाँ, अभी जी ये सर एलन प्रो का ये फ्रीज़र है, इसका जो कॉस्ट है 67,000 हमने लिया है, ऊषा मार्क, हाँ 65,000 पे हमने लिया है ये। हाँ 67 कुछ ना, बस 65 में हमको मिला है ये।
कितने टन क्या है इसका साइज क्या रहता है?
इसका सर 700 लीटर्स कुछ है इसका साइज़ है जी, वो उसका साइज़ है। और अभी आप देख पा रहे हैं ये इसका है। हाँ जी जी, डीप फ्रीज़र वगैरह हमने ऑर्डर करे हुए हैं। हाँ
तो कितने बजे आप दुकान ओपन कर लेते हैं मॉर्निंग में?
जी, हमारी खासियत यही है कि हम सुबह 6 बजे हम ये दुकान को ओपन कर देते हैं जी, मेरी मम्मी के साथ हम ओपन कर देते हैं ये दुकान को जी।
तो सुबह ओपन करने का, जैसे कई जगह 11 बजे खुलती है, इसका क्या रीज़न है?
हमारा सुबह ओपन करने का यही रीज़न है कि जो हमारी जो मेन सेल है वो सवेरे ही हो जाती है, जब कोई नहीं रहता तब हम रहते हैं यहाँ पे, और सुबह बिल्कुल बिल्कुल, जो डेली नीड्स लोगों को रहता है, लोगों को दूध चाहिए, ब्रेड चाहिए, बटर चाहिए और डेली नीड्स की सामान चाहिए, तो सारा चीज़ें हमारा अवेलेबल होती है और डिस्काउंट रेट पर रहता है पूरा का पूरा सर।
तो सुबह ज़्यादा
मेरा नाम पूनम छाबड़ा है और मैं पूनम मिनी मार्ट की ऑनर हूँ और मैं ये 28 अगस्त को ये मेरे मार्ट की ओपनिंग हुई है और मैं सबको एक अच्छा मतलब रिस्पॉन्स, इसमें एक अच्छा रिस्पॉन्स भी आ रहा है। मैं सुबह 6 बजे आती हूँ। मुझे मतलब काफ़ी लोगों को ये अच्छा लग रहा है कि मैं सुबह में ये मार्ट ओपन कर देती हूँ। मैं डेली बैठती हूँ सुबह अपने बेटे के साथ, 6 बजे आती हूँ और मुझे बहुत अच्छा, मेरी करीब करीब 8 से 10 हज़ार रुपये तक की दिन भर की इनकम होती है। मुझे मतलब मेरी एक्सपेक्टेशन से कुछ ज़्यादा ही है। मुझे ऐसा लग नहीं रहा था कि मैं इसको इतने अच्छे से चला पाऊँगी, मगर मेरे सुबह उठ जा आने से लोगों को बहुत अच्छा ये मिला, लोगों का रिस्पॉन्स मिला। मुझे सुबह सुबह लोगों को दूध की, दही की, चाय पत्ती की, शक्कर की, डेली नीड्स की बहुत ज़रूरत होती है। तो सब ने मुझे आके यही बोला कि आपने बहुत अच्छा किया जो सुबह आपने शॉप खोली, हमारी सुविधा मतलब हमें ये प्रोवाइड हुई। अगर आप, मेरा मार्ट यहाँ आस्था नगर ग्वारी घाट में है, अगर आपको किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो मैं सुबह 6 बजे से रात के 11 बजे तक अवेलेबल रहती हूँ और साथ में मेरे बच्चे भी इस चीज़ में सहायता करते हैं। मेरा एड्रेस आस्था नगर जबलपुर ग्वारी घाट रोड पर है।
तो दोस्तों ऑलमोस्ट आपको इस वीडियो से काफ़ी जानकारी मिली होगी, ठीक है। और एक बड़ा मिनी मार्ट ना खोल के छोटा मिनी मार्ट भी ओपन किया जा सकता है। ऐसा प्लानिंग नहीं कि भाई खूब सारा किराया हो जाए और फिर हम फंस जाए। तो अभी इन्होंने स्टार्ट किया है, धीरे धीरे ये और आगे करने वाले हैं और ब्रांच भी ओपन करेंगे। तो शुरुआत से इनको काफ़ी कुछ सीखने को भी मिल गया। तो जिनित भाई कैसा लगा आपको, हमारे व्यूवर्स को और टिप्स दें तो?
मैं बताना चाहूँगा कि ये अगर जितना भी हमने मार्ट खोलने की पूरी जो प्रक्रिया करी है, ये हमने वेद प्रकाश जी का फ्री ज्ञान जो इनका चैनल है टीवी, वो हमने देख के ही पूरे वीडियो से इंस्पिरेशन से हमने किया है। हमें कुछ भी नहीं मालूम था कि रैक्स कहाँ मिलते हैं, डिस्ट्रीब्यूटर कौन से कहाँ पे है, सब चीज़ें हमने वेद प्रकाश जी के चैनल से देखी और हम सीखे। बिलिंग मशीन वाले तक भी इनके चैनल से हमने देखा कि कैसे मतलब बिलिंग मशीन प्रोवाइड की जाती है, वहाँ से देखा, सब इनके चैनल से हमें मिला है। तो बहुत बहुत thank you बोलना चाहूँगा वेद, आप मेरे पास आए, आप मेरे दोस्त हैं ही, पर एक आप मेरे मार्ट के लिए आप वीडियो बनाया आपने, बहुत बहुत thank you Ved Prakash, thank you.
चलिए तो वीडियो को करते हैं यहाँ पे ख़त्म। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। फिर हम ऐसे ही नई नई वीडियो के साथ मिलते रहेंगे। धन्यवाद।